वैसे तो आपको पता है कि the Kashmir files की इंटरनेशनल बेइज्जती हो चुकी है, लेकिन ऐसे फिल्मों का बनाने के पीछे का मकसद क्या होता है ये आपको नहीं पता होगा, जो मैं आज आपको बताने जा रहा हूं। और दूसरी बात, NDTV से Ravish Kumar जाएंगे, लेकिन अडानी ने एक वो पत्रकार देख लिया है जिसपे वो दाव लगाएंगे। दोनों बातें करूंगा। देखिए, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 11 मार्च को ना एक the Kashmir files जो movie रिलीज हुई थी ना, उस पर अपनी प्रतिक्रिया दी थी। उन्होंने कहा था कि अगर कोई सच को उजागर करने का साहस करे तो उसको जो सत्य लगे उसने प्रस्तुत करने की कोशिश की, लेकिन उस सत्य को ना कोई समझने के लिए तैयार है और ना उसको कोई स्वीकार करने के लिए तैयार है। साथ ही ये कोशिशें लगातार हो रही हैं और की जा रही है कि दुनिया इसे ना देखे, और इसके लिए 5-6 दिनों में षड्यंत्र चल रहा है। ये प्रतिक्रिया थी नरेंद्र मोदी जी की। अब हाल फिलहाल में बेइज्जती क्यों होती है ये मैं आपको बताता हूं, और क्यों होती है और किसने की है उसके बारे में बताऊंगा। दोस्त, बात यह है कि गोवा में 53वें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में तब एक बहुत बड़ा विवाद पैदा हो जाता है जब फेस्टिवल के jury chairman Israeli film maker Nadav Lapid ने the Kashmir files को लेकर के कहा कि ये एक Propaganda वाली फिल्म है और एकदम बेहद भद्दी फिल्म है। इस समारोह में केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर भी मौजूद थे, इस बात को ध्यान रखिएगा। अब ये Nadav Lapid है कौन, ये आपको पता होना चाहिए। फिर मैं आपको बताऊंगा Propaganda वाली फिल्म क्यों बनती है किसी भी देश में। Nadav Lapid एक इजरायली फिल्म मेकर है और उन्हें ज्यूरी का चेयरमैन बनाया गया था। 1975 में इजराइल का शहर तेल अवीव में पैदा हुए थे और Nadav Lapid ने तेल की अवीव यूनिवर्सिटी से दर्शन शास्त्र की पढ़ाई की थी। सैन्य सेवा में जाने के बाद लपिड को कुछ समय के लिए पेरिस चले जाते हैं। लौट करके फिल्म एंड टेलीविजन स्कूल से वो डिग्री लेते हैं। गोल्डन बियर और कान ज्यूरी प्राइज हासिल करने वाले लपिड की चर्चित फिल्मों में पुलिसमैन भी शामिल है। अपने बयानों से हमेशा विवाद में रहने वाले vivek agnihotri ने kashmir files को डायरेक्ट किया था, जिसमें anupam kher ने मुख्य भूमिका निभाई है। मिथुन चक्रवर्ती भी थे और पल्लवी जोशी भी थी और इस फिल्म में मुख्य भूमिकाओं में थे। जब इस बात को लेकर बयान दिया जाता है, चारों तरफा बदनामी हो जाती है the Kashmir files की मेकर को लेकर के, इनडायरेक्टली फिर हमारी भी होने लगती है। देखिए, कश्मीर से ना पंडित का पलायन हुआ था, इस बात से कोई मना नहीं कर रहा है, लेकिन the Kashmir files का इंटेंशन या फिर उसका मकसद क्या था, ये बात आपको समझनी चाहिए थी। उसका इंटेंशन, उसका मकसद और कुछ था। वहां पर मैंने अपना, और वो मैंने समझा है अपनी इस वीडियो में, लिंक दे दूंगा। Kashmir Files एक Propaganda फिल्में बनाई क्यों जाती है, इसका प्रभाव हमारे समाज में क्यों पड़ता है, और एक फिल्म क्रिटिक ने एक बहुत बेहतर तरीके से समझाया, वो समझाऊंगा। मुझे मिस्टर मालवीय का लेख काफी पसंद आया, सोचा कि आपके साथ साझा करूं। Propaganda movie समाज में क्या प्रभाव पैदा करती है, इसे समझने के लिए आपको हिटलर के जर्मनी में जाना होगा, उसको समझना होगा। फिल्म नाजी जर्मनी में प्रचार किया सबसे महत्वपूर्ण रूप में से फिल्म का मकसद जर्मन के लोगों को एक आक्रामक एग्रेसिव नेशनलिज्म या आक्रामक राष्ट्रवाद का संदेश देना और यहूदी लोगों के बारे में एक नेगेटिविटी और एक नकारात्मक भावना फैलाना था।
मतलब बाकायदा एक डिपार्टमेंट बनाया जाता है। इस डिपार्टमेंट का काम यह था कि देखो, सहायता से ना शहरों की फिल्म दिखाना शुरू किया, फिर इसे धीरे धीरे नाजी सिनेमा बनाना शुरू कर दिया। अब फिर इस डिपार्टमेंट ने क्या किया कि जो आर्यन प्रकार के जो गुण हैं, जर्मन सैन्य, औद्योगिक ताकतें और नाजी के दुश्मनों की बुराइयों पर इस पे फिल्म सेंट्रिक बनने लगी। फिल्मों का चयन किया जाने लगा, फिर फिल्म को जाकर के प्रदर्शन किया जाता था और प्रदर्शित की जाती थी। ऐसी फिल्में बनाने के लिए कम ब्याज पर ऋण प्रदान करने के लिए एक बाकायदा क्रेडिट बैंक की स्थापना की जाती है। आप ऐसी फिल्में बनाएंगे, आपको कम ब्याज में आपको पैसा मिल जाएगा। अक्सर ये जो प्रचार होता था इसमें फिल्में जर्मनी के दुश्मनों पर केंद्रित होती थी। ये जो नाजी का जो डिपार्टमेंट था ना, ये सिनेमा घरों में ऐसी फिल्में देता था, वो ऐसे शोज को सुनिश्चित करवाता था जो अगला चरण स्थानीय नाजी नेता संभालते थे। दर्शकों को लाने की जिम्मेदारी उन्हीं को दी जाती थी, आप दर्शक लेके आइए। अब यहां पर लेखक बताते हैं the Kashmir files को देख लीजिए, इसको टैक्स फ्री किया गया एक ताकि लोग जाकर देखना शुरू करें। वैसे ही नाजी कालीन जर्मनी में अनेक Propaganda movie को टैक्स फ्री कराया गया था। The wandering Jew नामक एक फिल्म थी जो कि 1940 में आई थी और यहूदी लोगों को बुरा दिखाती थी। कुल मिलाकर के 1000 के आसपास ऐसी फिल्में डॉक्यूमेंट्री बनाई गई जिसमें ये सारा Propaganda किया जाता है। मैं तो एक फिल्म देख रहा था, उसमें बताया गया कि गोली लगने के बाद पैरों में वो कई सैकड़ों किलोमीटर अपने आप चल के हिटलर साहब गए थे। अपने आप में बड़ा अजीब बात थी, लेकिन ऐसी फिल्में चलती है, लोग समझते थे महामानव आदमी है ये। तो इस तरह की एक इमेज बनाई जाती है। एक फिल्म क्रिटिक हैं अजय जी, उन्होंने क्या लिखा है देखो, फिल्मों में नफरत खास करके मुसलमानों को खलनायक, दानव और हिंसक रूप में चित्रित करने का अभ्यास पिछले कुछ सालों में काफी तेज हो गया है। अब देखिए, दशकों तक नायक का दोस्त रहा मुसलमान किरदार अब खलनायकों के समूह का हिस्सा हो गया है। अब काल्पनिक, ऐतिहासिक और सच्ची घटनाओं से ऐसी कहानियां ऐसी जुटाई जा रही हैं, ऐसे लेखों को लाया जा रहा है और ऐसी फिल्में लगातार बनाई जा रही हैं। अगर आज आप देखेंगे जो वर्तमान सत्ता के हित में काम आ सके, इस तरह की फिल्में बनाई जा रही हैं। इसे सरकारी तंत्र से बढ़ावा मिल रहा है। 2019 में आई दो फिल्में, उरी the surgical strike और केसरी, और 2020 में आई तानाजी, तीनों जो फिल्म अगर आप देखेंगे, तीनों में ही जो खलनायक थे, जो आतताई थे, वो मुसलमान थे। इसके खिलाफ नायक खड़ा होता है, जूझता है, जीतता है या फिर शहीद हो जाता है। ये सारी बातें होती हैं। आपको याद होगा उरी the surgical strike का वो 1 मिनट 17 सेकंड का वो जब टीजर आया था, उसमें एक वॉइस ओवर आपने अगर देखा होगा, ध्यान से अगर सुना होगा, तो उस वॉइस ओवर में सुना पड़ता है कि हिंदुस्तान के आज तक के इतिहास में हमने किसी मुल्क पर पहला वार नहीं किया। 1947, 61, 71, 1999, यही मौके हैं ना उनके दिल में डर बैठाने का। एक हिंदुस्तानी चुप नहीं बैठेगा। ये नया हिंदुस्तान है, ये हिंदुस्तान घर में घुसेगा और मारेगा भी। हम न्यू इंडिया और नया हिंदुस्तान के बारे में लगातार सुन रहे हैं। इस फिल्म में जो नायक है, जो एक्टर है, वो सर्जिकल स्ट्राइक से के पहले पूछता है हाउस the जोश। अब ये संवाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इतना पसंद आता है, इतना पसंद आता है कि वो फिल्मों के संग्रहालय के उद्घाटन में फिल्म बरादरी को संबोधित करते हुए इसी डायलॉग का प्रयोग करते हैं। इस बात को उन्होंने दोहराया था। अब केसरी फिल्म के बारे में अजय साहब कहते हैं कि देखिए, जो केसरी फिल्म में जो नायक है ना, वो हवलदार ईसर सिंह और तान्हाजी के जो नायक हैं, बलिदान को राष्ट्रीय भावना के उद्रेक से नियोजित किया गया था। अब यहां पर सवाल यहां पर यह है कि पब्लिक को वो समझाने की सारी कोशिश की जा रही है। अब आप समझ ही गए होंगे कि वर्तमान भारत की परिस्थितियां भी बहुत जुदा आपको नहीं दिखाई देंगी, ऐसा लेखकों का मानना है और आपका भी हो सकता है कि शायद ये बताने के बाद आप भी सोचने पर विचार करें। सिंपल बात है। अब मैं बात करता हूं गौतम अडानी की। अहमदाबाद में देखो, उड़ती उड़ती खबर यह है कि अहमदाबाद में गौतम अडानी और राहुल कंवल की एक बैठक होती है। ये दोनों चाय पीते हैं, गपशप करते हैं। अब ये जो दृश्य आए, उन्होंने बोला कि यार मामला गंभीर है। चुनाव के चलते गुजरात में इस समय जो वरिष्ठ पत्रकार और संपादकों का जो मेला लगा हुआ है, सो गौतम अडानी और राहुल कंवल के मुलाकात की खबर जंगल में आग की तरह फैल जाती है। अब बातें तो ऐसी वैसी नहीं फैलती, लोग थोड़ा नमक भी लगाते हैं, मिर्च भी लगाते हैं और संभावनाएं तो तुरंत जता देते हैं। अब होता यह है कि फाइनल जो खबर हवा में बनी वो ये है कि राहुल कंवल देंगे आज तक ग्रुप से इस्तीफा, अडानी वाले NDTV संभालेंगे कमान। कौन? यही कंवल साहब। अब इस बात को लेकर सोशल मीडिया पर बातचीत होना शुरू हो जाती है, फैलाए जाने लगा। अब राहुल कंवल साहब सफाई देते देते परेशान है, वो हाँफ चुके हैं कि भैया वो मेरी जो मुलाकात थी बहुत ही नॉर्मल वे में थी, जॉब को लेकर कोई बात नहीं हुए है, उनके इस्तीफा की बात पूरी तरह से झूठी है, वो कहते कहते परेशान है, लेकिन ये बात किसी के गले नहीं उतर रही है। जो क्रेडिबल सोर्सेज हैं वो ये कहते हैं कि अफवाह है, अभी ऐसा कुछ है नहीं। अब आपको एक बात समझ में आनी चाहिए, जो अडानी को लेकर वाकई एक बड़े चेहरे की तलाश तो निश्चित तौर पर है। NDTV चलाने के लिए उनको एक अच्छा मैनेजिंग डायरेक्टर चाहिए होगा। Ravish Kumar NDTV को अब टाटा बाय बाय कहने वाले हैं, ये बात भी आप निश्चित समझ लीजिए। अभी नोटिस पीरियड पर होंगे। अब माना जा रहा है कि अडानी के ऐसे संपादक को प्रेफर करेंगे जो हिंदी और इंग्लिश में बहुत ही सहज हो और बाइलिंगुअल हो, सहज हो और स्क्रीन पर उसका चेहरा भी अच्छा दिखाई दे, बतौर एंकर उसकी फैन फॉलोइंग भी अच्छी हो और जैसा कहा जाए वैसा वो करता रहे। तो क्रांतिकारी वाला जो बीज उसका पत्रकार के अंदर नहीं होना चाहिए। तो इस कैटेगरी के हिसाब से लोग कह रहे हैं कि देखिए सारे तर्क तो ऐसे हैं जो पत्रकार जो बचते हैं और ले देकर कुछ ही बचते हैं। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अडानी वाले NDTV की कमान अब कौन से पत्रकार संभालने जा रहे हैं। और जो पत्रकार क्रांतिकारी नहीं है <laughs> वो जाकर के NDTV का अब कमान संभालेगा। आपके दृष्टिकोण में कौन व्यक्ति हो सकते हैं, कमेंट सेक्शन बताना। ये स्पेक्यूलेशन है फिलहाल। वही है ना कि नमक मिर्च लग के जो मीडिया पे आती, एक जगह नहीं मैंने कई जगह पढ़ी, तो सोचा इसको भी सम्मिलित अपने इस वीडियो में कर लेता हूँ। इस वीडियो को 3 व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated. सत्यमेव जयते। नमस्कार।